अब हम क्या देखेंगे लाप्लास ओफ डेरिवेटिव लाप्लास का डेरिवेटिव देखेंगे ठीक है लाप्लास का डेरिवेटिव क्या होता है ठीक है यह कैसे हम देखते हैं मालनों की कोई function किसी भी f of t का लाप्लास क्या दे रखा है आपको x of s दे रखा है ठीक है तो अ of f of 0 plus s into laplace of f of t ठीक है अगर दो बार differentiate किया तो क्या हो जाता है minus minus derivative of मतलब minus क्या होगा इस function को एक बार आप differentiate करोगे उसके बार 0 put कर दोगे minus s f of 0 into s square laplace of f of t ठीक है समझ में आगया अब देखो पहला इसे हम प्रूफ करते हैं ठीक है तो इसे कैसे प्रूफ करोगे आप यहाँ पर क्या है अगर हम किसी function को differentiate कर देते हैं तो u है यह function क्या आपका v है ठीक है तो by parts आप इससे क्या कर दोगे break कर दोगे राइट तो by parts करने के लिए आप क्या करोगे बताओ तो by parts करने के मैंने क्या किया अब हम लोग क्या देखेंगे laplace transform of derivative ठीक है माल लोग कि कोई भी आपका function है उसका आप laplace transform निकालते है वो क्या आता है x of s आता है अगर आप उससे differentiate कर देते हो तो उसका laplace transform क्या जाएगा अगर f of t को आप differentiate कर देते हो तो उसका laplace transform क्या आजाएगा minus minus f of 0 plus laplace of s into laplace of f of t अगर उससे double differentiate कर देते हो तो क्या हो जाएगा minus derivative of f at t equals to 0 ठीक है minus s of s into f of 0 plus s square laplace of f of t ठीक है इसे हम differentiate करके देखेंगे मतलब proof देखेंगे कैसे यह आता है तो मुझे laplace किसका लिएगना है f of differentiation of f of t का मतलब इससे हम अगर differentiate करते है तो उसका laplace transform क्या आजाएगा तो हम क्या लेंगे limit 0 to infinity e to the power minus st into function यहाँ पर क्या है f dash t ठीक है इससे हम solve करेंगे तो मैंने क्या लिए इससे क्या ले लिए यू ले लिए और इससे क्या ले लिए वी ले लिए तो by parts करेंगे तो अब क्या करेंगे by integral by parts ठीक है तो हम इसे क्या करेंगे integrate करेंगे तो u को as it is हम लिए और यह जो function है उससे क्या कर देंगे हम integrate कर देंगे तो यहाँ पर क्या कर दिया हमने यह क्या आपका f dash है तो यह वाले function को जो weave function है उससे integrate कर देंगे that is 0 to infinity minus यहाँ पर 0 to infinity एक पहले से है उसके बाद क्या लेंगे integration 0 to infinity इसे हम u को क्या करेंगे differentiate कर देंगे तो क्या आजएगा e to the power minus st e to the power minus st into इसे क्या करना है minus s उसके बाद क्या करेंगे इस function को क्या करेंगे हम integrate करेंगे तो क्या आज गए 0 to infinity f of dash d dt और पहले से dt था ठीक है अब क्या हो गया जब हम किसी भी function को मालो यह क्या f dash क्या है f dash t क्या है आपका ऐसे लिख सकते हो d upon dt f of t जब इसे integrate करते हो किसी भी जो भी मालो की derivative है उसे जब integrate करते हो तो integration और जो derivative होते हैं एक दूसरे को cancel out कर देते हैं तो क्या से बचेगा f of t बचेगा तो यहाँ पे सिर्फ क्या हो गया f of t यह क्या हो जाएगा आपका s को मैं बाहर ले लूँगी तो क्या आजाएगा plus minus s को बाहर ले लिया plus s 0 to infinity e minus e to the power minus st इसे जब फिर से integrate करते हो क्या आजाएगा f of t dt 0 to infinity right फूरे को मैंने फूरे का limit है वो बाहर ले लिया फिर यहाँ पे आप limit अलग लग put कर दोगे तो जब infinity put करोगे तो क्या हो जाएगा e to the power minus infinity 0 होता है तो फूरा function 0 हो जाएगा जब 0 put करोगे तो यहाँ से आपने क्या लिख दिया minus e to the power 0 f of 0 plus s into यहाँ पे यह किसका laplace transform हो जाएगा आपका f of t का यहीद laplace transform f of t का क्या होता है यही यह होता है तो यहाँ पे आपकी लिख दिये laplace transform of f of t तो यहाँ से क्या आगया minus f of 0 plus s l f of t ठीक है तो यह आपका हो गया तो यह किसका फॉर्मूला आपका laplace of f of f' t का लाplace transform آगया ठीक है समझ गया अगर हम उस function को double differentiate कर देते हैं तो क्या होगा उसका la plus transform 0 to infinity इसे हमने क्या ले लिए u ले लिया f double dash को क्या ले लिया v ले लिया ठीक है तो मैंने क्या कि u को as it is लिख दिया इसका integration ले लिया 0 to infinity f double dash t dt ठीक है फिर मैंने क्या लिया minus 0 to infinity इसे भी by part से करेंगे 0 to infinity इसे क्या करेंगे u को differentiate कर देंगे और इसे v को integrate कर देंगे ठीक है और limit मैंने बहार ले लिया 0 to infinity यह वाली जो limit थी यहाँ पे ले लिया एक integration क्या करेगा यह double derivative है तो एक derivative को cancel out कर देगा तो क्या हो जाएगा आपका f dash t हो गया 0 to infinity plus s को मैंने minus s को क्या ले लिया बहार ले लिया 0 to infinity यह आपका आगया ठीक है उसके बाद क्या हो जागा जब limit आप put कर दोगी तो यह आपको मिल जाएगा plus यह किसका derivative हो जाएगा s into l f dash t का derivative हो जाएगा ठीक है वो क्या हो जाएगी 0 हो जाएगी यहां से क्या आगया f dash 0 plus s f dash t का मैंने पहले जो formula बताया था वो क्या हो जाएगा minus f of 0 plus s laplace of f of t इसे solve कर दोगे तो आपका क्या आगया यह formula आगया तो यह किसका आजाएगा आपको laplace of f double dash ठीक है इसका double derivative का formula आगया तो इसके basis पे हम क्या देखेंगे इसके basis पे आपके numerical sum solve करेंगे ठीक है तो आपको अगर exam में पूसता है कि अगर आपको क्या करना है proof देना है तो आपको यह पूरा करना पड़ेगा लेकिन अगर जब question में implement करने को कहेगा तो हम direct formula से जाएंगे ठीक है